ये कहानी है साल 1971 की जब पाकिस्तानी सेना अपने पुर्वी पाकिस्तान के लोगों पर अत्याशार कर रही थी पाकिस्तानी सेना की प्रताड़ना से पुर्वी पाकिस्तान के लोग वहां से भाग कर हिंदुस्तान पलायन कर रहे थे पाकिस्तानी सेना की इस दमनकारिक रुत दिया तीन देसंबर 1971 को शुरू होने वाले इस युद्ध का अंत सिर्फ तेरा दिनों के अंदर ही हो गया और इसके परिणाम स्वरुप दो अंतर रास्ट्रिय घटनाए हुई पहली तो ये कि पाकिस्तान ने सिर्फ तेरा दिनों के अंदर सरेंडर कर दिया और पाकिस्तान क के साथ कई सारी बहादूरी की कहानियां जूडी हुई है जिन पर हम वीडियो बना चुके है और उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगी आज भी हम आपके लिए एक ऐसी ही कहानी और इंडियन आर्मी आफिसर के साहस और हिम्मत की दास्ता सुनाने वाले है एक कहानी है गोर्खा राइफल्स के मेजर जनरल इयान कार्डोजो की जिन्होंने 1971 की जंग में अपनी खुकरी अपने हाथ में लेकर अपने ही पेर को काट दिया था इतना ही नहीं इसके बाद उन्होंने पाकिस्तानी खून लेने से भी इंकार कर दिया था इन्ही जानते हैं इनकी पूरी कहानी मेजर जनरल इयान कार्डोजो का जन्म 7 अगस 1937 को मुंबई के एक आम परिवार में हुआ था उनके पिता का नाम विंसेंट कार्डोजो और मा का नाम डाइना कार्डोजो था इयान कार्डोजो एक आमगर के बच्चे थे और एक सामने जीव सेंट जेवियर्स हाई स्कूल से की उसके बाद उन्होंने आगे की पढ़ाई पूरी करने के लिए सेंट जेवियर्स कॉलेज मुंबई में एडमिसन लिया कॉलेज की पढ़ाई पूरी करने के बाद उन्होंने एंडिये यानिकी नेशनल डिफेंस एकेडेमी जोइन की एं वह पहले ऐसे NDA KDET थे जिसने gold और silver दोणों medal जीते हो Gold medal Academy के best all round performance करने वाले कड़ेट को दिया जाता है और silver medal merit में first आने वाले कड़ेट को दिया जाता है National Defence Academy के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ था कि जिस कड़ेट ने gold medal जीता उसी को silver medal मिला इयान कार्डोजो ने गोर्खा राइफल्स के साथ दो यूद लड़े 1965 और 1971 1971 का भारत पाकिस्तान यूद जब छिड़ा तब गोर्खा राइफल्स उन बटालियन में से एक थी जिनको सबसे पहले यूद भूमी में बेजा गया था हाला कि जब 1971 का यूद शुरू हुआ तब इयान कार्डोजो डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज वेलिंग्टन में ट्रेनिंग ले रहे थे यूद के दोरान उनकी बटालियन पूर्वी थेटर में तैनात थी उनकी बटालियन के सेकेंड इनकमन एक ओप्रेशन में सहीध हो गए तबी इयान कार्डोजो को उनकी जगब बुलाया गया उनकी बटालियन के जवान उन्हें कार्थुस साहब कहे कर बुलाते थे क्योंकि उनके नाम का सही उचारन करने में उन्हें मुस्किल होती थी हुआ ये था कि हमारी सेना को कहीं से सूचना मिली थी कि पाकिस्तान की इंफेंटरी ब्रिगेट को सीलहट से हटा कर ढाका की रक्सा के लिए ले जाया गया है और वहां सिर्फ 200-300 रजाकारों को सीलहट की सुरक्सा के लिए छोड़ा गया है जब जनरल सगत्सिन ने योदना बनाई कि गुर्खा सेनिकों को उनके पास उपलब्द 10 हेलिकॉप्टरों से सीलहट में लेंड कराया जाएगा और वो वहां तुरंत कबजा कर लेंगे गुर्खा बाटालियन को सुबच 7.30 बजे हेलिबॉर्ण ओप्रेशन के आदेश मिले कलोरा से सबसे पहले 7 MI4 हेलिकॉप्टर के जरिये गुर्खा सेनिकों को सीलहट में उतारा गया जैसे ही पहला हेलिकॉप्टर सीलहट पहुचा और गुर्खा सेनिक नीचे उतरने लगे पाकिस्तानी सेनिकों ने हेलिकॉप्टर पर हमला बोल दिया पहली केप में उनके सीयो का रेडियो सेट नहीं आ पाया था इसलिए वो ब्रिगेट कमांडर को ये तक सुचित नहीं कर पाय कि उन्हें यहां क्या जेलना पड़ रहा है दरसल उन्हें गलत सुचना मिली थी कि पाकिस्तानी ब्रिगेट को सीलहट से ढाका ले जाया गया है उन्हें ढाका सिफ्थ होने के लिए कहा गया था लेकिन वो ढाका जाने के बज़ाए सीलहट आ पहुची थी इसलिए जब गोर्खा सेनिकों की बटालियन ने वहां लेंड किया तो उनका सामना पाकिस्तान की दो ब्रिगेट्स यानि करिब 8000 सेनिकों से हुआ था वहां उतारे गए गोर्खा सेनिकों की तादाद सिर्फ 384 थी सारे गोर्खा जमिन पर चूपचाप लेट रहे थे जब पाकिस्तानी सिर्फ 40 के दूर रहे तो उने जै महाकाली अयो गोर्खाली का नारा लगाते हुए उनके उपर हमला बोल दिया पाकिस्तानी सेनिकों ने भाग कर 400 मिटर दूर एक गाव में सरण ली इसी वीच रेडियो पर एक खबर आई कि भारतिय सेना ने अपनी ब्रिगेट सिलहेट में उतार दी है यह सुनकर इयान ने कहा कि अगर पाकिस्तानी को लगता है कि यहाँ एक ब्रिगेट है तो अब हम एक ब्रिगेट की तरह ही लड़ेंगे फिर उन्होंने रणनिती बनाई और पाकिस्तानी उपर तीन तरफ से अलग-अलग हत्यारों से जोरदार हमला किया यह हमला इस तरह किया कि उन्हें लगा यहाँ सच में एक ब्रिगेट तैना थे हर गुजरते दिन के साथ जंग और भी गंबिर होती जा रही थी सवी टुकडियों को सेना की तरफ से बैक अप आने का इंतजार था इसी बिच इयान की टुकडि को पासी में फसे गुच बांगलादेशी केदियों को रिहा करवाने का काम मिला BSF की एक टुकडि के साथ मिलकर उन्हें इस मिसन को अंजाम देना था दोनों ही टुकडिया केदियों वाली जगह पर पहुची पाकिस्तान की सेना से लड़ते हुए और आगे बढ़ते हुए वह उस जगह को पूरी तरह से खाली करवा चुके थे अब सिर्फ जरूरत थी तोन गायल और कमजोर केदियों को सेना के कैम तक लाने की केदियों की मदद के लिए यान जल्दी जल्दी उनके पास जाने लगे उन्होंने ध्यान नहीं दिया कि जिस जगह पर वो जा रहे है वहाँ पर पाकिस्तानी सेना ने पहले से ही लेंड माइन बिचा रखी है इयान कुछ कदम ही चले कि उनका पेर एक माइन पर पड़ गया एक जोरदार धमा का हुआ और इयान बहुत दूर जाकर गिर गये उनका पूरा सरीर लहू लुहन हो चुका था उनकी आखों के आगे अंदेरा चाने लगा था सेना के आने से पहले एक बांगला देसी ने इयान को गहल देख लिया वह तुरन थी उनके पास गया उन्हें उठा कर सेना के पास ले गया इसके बाद तुरन थी सेना इयान को अपने कैम्प तक लेकर गई इयान को कैम्प तक तो सफलता पुरवक ले जाया गया मगर केंप में उनका उपचार करने के लिए कोई डॉक्टर नहीं था भारत्य सेना के और से मदद आने में भी वक्त था इयान को होस तो आ चुका था मगर उनके हालत अभी भी गंभीर थी उनका जो पेर लेनमेंड पर पड़ा था उसकी हालत बहुत ही खराब थी उन्होंने पास में खड़े सेनिकों से मॉर्फिन मांगी मगर उन्होंने कहा कि वो उपलब्द नहीं है इसके बाद इयान ने कुछ और दवाईयों के नाम लिए मगर सेना के पास कोई भी दवाई बची नहीं थी जब कोई रास्ता नजर नहीं आया तो उन्होंने अपने साथियों से उनका पैर काटने के लिए कहा उन्होंने पैर काटने से मना कर दिया क्योंकि उनके पास कोई उपकरण नहीं थे इसके बाद इयान ने उन्हें अपनी खुकरी दी और उससे पैर काटने के लिए कहा मगर उनके साथियों ने इस बार भी मना कर दिया हर कोई हैरान था कि आखिर इयान कैसे अपना पैर काटने के लिए बोल सकते है आखिर में जब इस काम के लिए कोई भी राजी नहीं हुआ तो खुद इयान ने इसे अंजाम देने की ठानी उन्होंने अपनी खुखरी ली और बिना किसी जिजक के अपना पैर काट डाला उन्होंने इस पैर को सामने खड़े सेनिक को दिया और उसे मिट्टी में गालने के लिए कह दिया इसके बाद उनके सियो वहां आ पहुचे और उन्होंने कहा कि एक पाकिस्तानी डॉक्टर तुम्हारा ओप्रेशन करेगा ये सुनकर इयान ने ओप्रेशन के लिए तुरंत इनकार कर दिया और कहने लगे कि कोई पाकिस्तानी मुझे हाथ पिनी लगाएगा सियो के बहुत समझाने पर इयान ओप्रेशन के लिए मान गए परमतु इयान ने फिर भी एक सर्त रखी कि मैं किसी भी पाकिस्तानी का खुन नहीं लूँगा इसके बाद सिलहट में इयान का ओप्रेशन हुआ और उन्हें पूने के मिलिटरी होस्पिटल में सिफ्ट किया गया जहां उन्हें एक लकड़ी की नकली टांग लगाए गई इस ओप्रेशन के बाद अब इयान वर्ड डिसिबल थे लेकिन उन्हें ये कहां मंझूर था वो कड़ी महनत करने लगे उन्होंने बैटल, फिजिकल एफिसिएंसी टेस्ट, माउंटन क्लैंबिंग ये सब टेस्ट दिये और सभी टेस्ट में एबल बोडी ओफिसर को मात दे दी फिर उन्होंने अपना केस उस समय के चीफ आफ आर्मी स्टाफ जनरल तपेस्वर नारायन रहना के सामने रखा इसके बाद वो उन्हें लदाख ले गए और देखा कि इयान अब भी परवतो और पर्फ में चल सकते है यह सब देखने के बाद उन्होंने इयान को बटालियन कमांड करने की परमिसन दी इयान कार्डोसो सबसे पहले वर्ड डिसेबल ओफिसर है यहनोंने एक बटालियन और एक ब्रिगेट को कमांड किया है युद्मे अदम में साहस और वीर्ता और सेना में निस्वार्थ सेवा के लिए उन्हें सेना मेडल और अतिविसेस्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया गया साल 1993 में एयान कार्डोजो मेजर जनरल के रैंक पर रेटायर हो गए इसके अलावा वो साल 2005 से 2011 तक Rehabilitation Council of India के चेर्मेन भी रह चुके है साथ ही वो मेरेथोन रनर है और मुंबई मेरेथोन में रेगिलर हिस्सा लेते है देश के लिए एयान कार्डोजो के योगदान को भारत के लोग कभी भूल नहीं सकते हम सलाम करते है भारती असेना के सबी जवानों को किन्होंने देश के रक्सा करते हुए अपना सर्वस्वन नियो चावर कर दिया और जो आज भी मातर भूमी के रक्सा के लिए अपनी जान की परवा किये बिना सरत पर खड़े है आपको ये वीडियो को ऐसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताए और इस वीडियो को सेयर भी कर दे जय हिन